ब्रेकिंग न्यूज ईसागर श्री आनंदपुर के छठवें पादशाही का खुला फरमान। ईसागर जनपद पंचायत ग्राम पंचायत श्री आनंदपुर के दर्शन पूर्ण आनंद महाराज का परलोक गमन होने के बाद चर्चा का विषय बना के अगले गुरु महाराज कौन होंगे यह किसी को पता नहीं था कि हमारे बीच में रहने वाले विचार पूर्णानंद जी महात्मा जी ही अगले गुरु महाराज बनेंगे। श्री दर्शन पूर्णानंद द्वारा लिखा हुआ फरमान आनंदपुर ट्रस्ट के सदा शोभा आल्हा महात्मा द्वारा खोला गया तो उसमें विचार पूर्णानंद महात्मा जी का नाम उजागर हुआ। विचार पूर्णानंद जी गुरु महाराज ग्राम पंचायत श्री आनंदपुर के सरपंच रहे। इनके कार्यकाल में आनंदपुर ग्राम पंचायत 2017 में निर्मल ग्राम पंचायत घोषित हुई एवं निर्मल ग्राम पंचायत को मद्देनजर रखते हुए इनको एपीजे अब्दुल कलाम राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित दिल्ली में किया गया। विचार पूर्णिमानंद महाराज जी 1930 में अपने मां बाप के साथ श्री आनंदपुर में 9 साल के लगभग उम्र में आए थे। आज 78 वर्ष के हैं और छठवीं पादशाही गुरु महाराज बनाया गया। प्रात स्मरणीय श्री श्री 108 श्री पंचम पादशाही जी महाराज जी के उत्तराधिकारी के रूप में श्री आनंदपुर के मुख्य प्रबंधक श्रीमान महात्मा श्री विचार पूर्णानंद जी को श्री हुक्मनामा प्राप्त हुआ है। 17 अक्टूबर 2017 मंगलवार शुभ संक्रांति के दिन सुबह 11 बजे राजतिलक का शुभ कार्यक्रम होगा। उत्तराधिकारी के रूप में श्री आनंदपुर के मुख्य प्रबंधक श्रीमान महात्मा श्री विचार पूर्णानंद जी को श्री हुक्मनामा प्राप्त हुआ है। 17 अक्टूबर 2017 मंगलवार शुभ संक्रांति के दिन सुबह 11 बजे राजतिलक का शुभ कार्यक्रम होगा।